28 नवंबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से NIOS DElEd के खिलाफ निर्णय के बाद इतना तो आपका तय था कि जो आपका बीपीएससी टीआरई सेकंड के जो शिक्षक भर्ती है उसमें यहाँ पर NIOS DElEd शिक्षक अभ्यर्थियों के ऊपर संकट जो है आपका मंडरा रहा है। बाकी यदि हम यहाँ पर टीआरई फर्स्ट की बात करें, टीआरई फर्स्ट में जो कि यहाँ पर प्राइमरी की वैकेंसी को लेकर, तो इसमें जो NIOS DElEd शिक्षक अभ्यर्थी हैं जो सेलेक्ट होकर आप लोग विद्यालय आवंटन से संबंधित योगदान दे लिए होंगे। योगदान देने के बाद या तो आप विद्यालय में पढ़ा रहे होंगे या फिर आप लोग का दो सप्ताह का जो इंडक्शन ट्रेनिंग है वहाँ पर आप लोग जो है वो ट्रेनिंग दे रहे होंगे। जो कि आप सभी लोगों को पता है कि जो आपका BPSC TRE फर्स्ट का नोटिफिकेशन था उसमें NIOS DElEd को लेकर कोई उस तरीके का मेंशन नहीं किया गया था कि जो आपका रिजल्ट होगा या फिर जो आपका नियुक्ति पत्र होगा वो आपके कोर्ट के अंतरिम आदेश के मतलब अंतरिम निर्णय के जो है वो आपके फलाफल रहेगा कि कोई उस तरीके का निर्णय आता है तो आपको बाद में बाहर जो है वो आपका कर दिया जाएगा। ऐसा ना ही बीपीएससी के नोटिफिकेशन में था, ना ही ऐसा आपके शिक्षा विभाग का कोई नोटिफिकेशन या फिर कोई उस तरीके का नियमावली मेंशन किया गया था, ना ही कोई कोर्ट का उस तरीके का निर्णय था कि NIOS जो DElEd शिक्षक अभ्यर्थी हैं बाद में कोई उस तरीके का कोर्ट की तरफ से निर्णय आता है तो आपको यहाँ पर बाहर जो है आपका कर दिया जाएगा। तो टीआरई फर्स्ट में जो NIOS DElEd शिक्षक अभ्यर्थी जो प्राइमरी में सेलेक्ट हो गए हैं तो आपको यहाँ पर संभवतः किसी भी तरीके का दिक्कत नहीं होगा और आप यहाँ पर बाहर नहीं होंगे। बाकी इतना तो आपका आपको भी पता होगा कि जो आपका टीआरई फर्स्ट में जो NIOS DElEd शिक्षक अभ्यर्थी हैं आप लोगों के ऊपर कोर्ट केस भी किया जाएगा और बाकी जो आपका ज्ञापन वगैरह है वो भी यहाँ पर जो है आपका दिया जाएगा। क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो रेगुलर DElEd अभ्यर्थी हैं उनके तरफ से ज्ञापन जो है आपका दिया गया, जो कि आज का ही आप ज्ञापन दिया गया है, जिसमें आपके अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग बिहार सरकार को ज्ञापन भेजा गया है और जो आपके निदेशक निदेशालय है उसके पास यहाँ पर ज्ञापन भेजा गया है और जो आपके बीपीएससी के सचिव हैं उनके पास ज्ञापन गया है और जो आपके बीपीएससी के अध्यक्ष हैं उनके पास यहाँ पर ज्ञापन जो है आपका भेजा गया है। वहीं आपका मामला है कि जो आपका विज्ञापन संख्या छब्बीस बटा दो हज़ार तेईस, छब्बीस बटा दो हज़ार तेईस का मतलब जो आपका BPSC TRE फर्स्ट और NIOS DElEd के बारे में बात करें तो BPSC TRE फर्स्ट का मतलब जो आपकी प्राइमरी की वैकेंसी है उसको लेकर कि जो यहाँ पर BPSC TRE फर्स्ट में जो NIOS DElEd जो कि 18 महीने का जो सेवाकालीन DElEd प्रशिक्षण प्राप्त हैं अभ्यर्थी हैं उनको यहाँ पर बाहर करने के संदर्भ में, मतलब वो लोग यहाँ पर नियुक्ति पत्र पा, पाने के बाद योगदान वगैरह ले लिए हैं तो उनको यहाँ पर बाहर जो है आपका किया जाए। और आगे यहाँ पर आपका BPSC TRE फर्स्ट का नोटिफिकेशन के बारे में बोला गया कि तीस पाँच दो हज़ार तेईस को नोटिफिकेशन जारी किया गया था और उस नोटिफिकेशन में जो आपकी प्राइमरी की वैकेंसी थी उसमें यहाँ पर NIOS DElEd जो 18 महीने का था वो भी यहाँ पर एलिजिबल हुए थे। फिर उसको यहाँ पर माननीय सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से 28 नवंबर 2023 को, यानी यही जो आपका उत्तराखंड के संदर्भ में जो आपका सुप्रीम कोर्ट की तरफ से निर्णय आया है कि यहाँ पर क्या है कि NIOS DElEd जो कोर्स है वो यहाँ पर दो साल के बराबर नहीं है और वो जो है वो शिक्षक भर्ती के लिए मान्य नहीं होगा। तो यहाँ पर क्या है कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो NIOS DElEd अठारह महीने का है उसको यहाँ पर अयोग्य जो है आपका करार दे दिया गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। सुप्रीम कोर्ट का एसएलपी जो है आपका यहाँ पर संख्या जो है आपका लिखा गया है। और आगे यहाँ पर रेगुलर DElEd अभ्यर्थियों की तरफ से बोला गया है कि जो सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से निर्णय आया है तो उसमें यहाँ पर क्या है कि NIOS जो DElEd शिक्षक अभ्यर्थी हैं जो टीआरई फर्स्ट में सेलेक्ट हुए हैं उन शिक्षक अभ्यर्थियों का जो नियुक्ति पत्र है उसको यहाँ पर रद्द किया जाए और रद्द करने के बाद जो आपकी यहाँ पर वैकेंसी या फिर जो सीट है उस पर यहाँ दो वर्षीय रेगुलर DElEd अभ्यर्थियों को अभ्यर्थियों का रिजल्ट जारी करने के बाद इन अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जो है वो आपका दिया जाए। और फिर यहाँ पर जो आपका विश्वासी रेगुलर डीएलएड जो दो वर्ष के अभ्यर्थी हैं, इनके तरफ से आज यहाँ पर ज्ञापन जो है वो आपका भेजा गया है। अब यहाँ पर सोचेंगे कि क्या इस तरीके का ज्ञापन देने या फिर कोई कोर्ट में जाने से क्या टीआरई फर्स्ट में जो N R C D selected शिक्षक अभ्यर्थी हैं तो क्या उनको किसी भी तरीके का दिक्कत होगा? तो देखिए यहाँ पर दिक्कत तो यहाँ पर मेरा यदि माने तो किसी भी तरीके का दिक्कत नहीं होगा। बाकी आपने बहुत सारे प्लेटफॉर्म के माध्यम से या फिर हम खुद जो आपके पटना हाईकोर्ट के वकील हैं उनका हम देख रहे थे कि उनके तरफ से भी बोला जा रहा था कि जो आपका टीआरई सेकेंड का है, टीआरई सेकेंड में अभी जो है आपके N R C D पे किसी भी तरीके का दिक्कत या फिर कोई रोक वगैरह जो है आपका नहीं लग जाएगा, क्योंकि नॉर्मल सी बात है अभी ये जो आपका सुनवाई हुआ है सुप्रीम कोर्ट में वो आपका उत्तराखंड के संदर्भ में आपका सुनवाई हुआ है और उत्तराखंड के संदर्भ में सुनवाई हुआ है तो उसका जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है उत्तराखंड के संदर्भ में, तो उस सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को यहाँ पर क्या किया जाएगा कि जो आपका पटना हाई कोर्ट है उसमें जो है वो आपका मेंशन करने के बाद आपका जो आपका कोर्ट में याचिका वगैरह जो है वो आपकी दाखिल की जाएगी, कोर्ट केस वगैरह जो है वो आपका दायर किया जाएगा। तो यहाँ पर कोर्ट के करने के बाद नॉर्मल सी बात है कि आप सुनवाई चलेगा, ऐसा तो है नहीं, क्योंकि पटना हाई कोर्ट से एन आर डी के साथ जो है वो आपका निर्णय जो है वो आपके आए थे। तो यहाँ पर क्या है कि कुछ सुनवाई के बाद यहाँ पर आप एक संभावना लगा सकते हैं कि जो आपका टीआरई सेकेंड की जो शिक्षक भर्ती है उसमें यहाँ पर एन आर सी डी जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं उनको यहाँ पर मतलब एग्जाम तो मान लीजिए दे देंगे, एग्जाम देने में उतना जल्दी जो है आपका कोई निर्णय नहीं आएगा, लेकिन इतना आप मान सकते हैं कि जो आपका टीआरई सेकेंड का रिजल्ट होगा या फिर जो आपका टीआरई सेकेंड का ज्वाइनिंग होगा तो उससे पहले कुछ ना कुछ आपको पटना हाईकोर्ट की तरफ से रोक वगैरह का जो है आपको ऑर्डर वगैरह देखने को मिलेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एन आर डी के खिलाफ निर्णय आया तो नॉर्मल सी बात है एलिजिबल नहीं होंगे एन आर सी डी जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं। यदि मान लीजिए फिर से सुप्रीम कोर्ट में की तरफ से कोई यदि रिव्यू पिटीशन दायर करने के बाद यदि एन आर डी को शामिल कर लिया जाता है तो अलग बात है, लेकिन अभी फिलहाल के लिए देखेंगे तो एन आर डी के फेवर में कोई उस तरीके का निर्णय किसी भी हाई कोर्ट से जो है आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये जो भी होगा आपका टीआरई सेकेंड के लिए होगा, टीआरई फर्स्ट में कोई उस तरीके का नहीं है। टीआरई फर्स्ट में जो आपका यहाँ पर एक तरीके से अनुमान लगाकर बोला जा रहा है कि टीआरई फर्स्ट से भी एन आर सी डी शिक्षक अभ्यर्थी बाहर होंगे, तो एक तो पहला वो नोटिस को दिखाया जा रहा है, जिस नोटिस में आप देखेंगे कि नीचे आपका लिखा गया है कि कोई सर्वोच्च न्यायालय का उस तरीके का निर्णय आता है तो जो आपका परीक्षा फल होगा वो फलाफल के आधार मतलब इस तरीके से होगा। तो उसमें आप देखेंगे तो उसमें आपका परीक्षा फल के बारे में जो है वो आपका बोला गया है, जो कि टीआरई फर्स्ट में उसमें आपका टीआरई फर्स्ट में कोई रिजल्ट थोड़ा ही है, सब लोग तो ज्वाइनिंग कर लिए, रिजल्ट रहता, ज्वाइनिंग यदि बाकी रहता तो यहाँ पर चांस था कि एन आर सी डी जो शिक्षक अभ्यर्थी उनको यहाँ पर बाहर कर दिया जाता। जैसे आपका के वी एस पी आर टी में हुआ, के V S P R T का रिजल्ट आया अट्ठाईस तारीख को, आज के V S P R T वालों को नियुक्ति पत्र दिया गया और अट्ठाईस तारीख को ही सुप्रीम कोर्ट की तरफ से निर्णय आया कि N R C D El eligible नहीं है, तो के V S P R T में जो N R C D El सफल शिक्षक अभ्यर्थी थे उन लोग को नियुक्ति पत्र पर रोक लगाया गया, बाहर नहीं किया गया, बस रोक लगाया गया है कि के वी एस जो संगठन है वो अभी उस पर विचार करेगा, उसके बाद ही कोई उस तरीके का निर्णय जो है आपका होगा। तो यहाँ पर के वी एस का मैटर इस तरीके से है। और जो आपका B P S टीआरई फ़र्स्ट में जो आपका एन डी के मैटर के बारे में बताया जा रहा है तो वो आपका एक पहला तो बताया जा रहा है कि नब्बे दिन का, कि जो आपकी सर्विस है वो यहाँ पर आपकी नब्बे दिन कंप्लीट नहीं हुई है, इसलिए टीआरई फ़र्स्ट से जो एन आर सी डी शिक्षक अभ्यर्थी वो यहाँ पर बाहर हो जाएँगे। पहला यहाँ पर इस इस रीजन से बताया जा रहा है। दूसरा यहाँ पर बहुत सारे अभ्यर्थियों की तरफ़ से बोला जा रहा है कि जो आपका सर्विस बुक वगैरह है वो आपका अभी तक वितरण जो है वो आपका नहीं किया गया। तो इस रीजन से एन आर सी डी जो शिक्षक अभ्यर्थी वो यहाँ पर बाहर हो जाएँगे। तो देखिए ये सब जो आपके मामले हैं उतने प्रभावी नहीं होंगे। जो आपका थोड़ा बहुत प्रभावी मामला कर रहा है वो आपका सप्लीमेंट्री रिज़ल्ट को लेकर, क्योंकि अभी आप सभी लोग को पता है कि बीपीएससी टीआरई फ़र्स्ट में का जो आपका प्राइमरी है उसका सप्लीमेंट्री रिज़ल्ट यानी सेकेंड मेरिट लिस्ट आपका जारी करना है, जो कि सेकेंड मेरिट लिस्ट में सबसे बड़ा समस्या ये हो गया है कि जो आपका प्राइमरी का होगा तो उसमें एन से जो डीएलएड शिक्षक अभ्यर्थी हैं उन लोग का रिज़ल्ट जारी किया जाएगा कि नहीं, क्योंकि यदि मान लीजिए उन लोगों का उन लोगों का मतलब एन से डीएलएड जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं यदि सप्लीमेंट्री रिज़ल्ट में इन लोगों का रिज़ल्ट जारी किया जाता है तो इसका मतलब साफ़ है कि जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ़ से एन के खिलाफ 28 नवंबर को निर्णय आया है तो उसके बाद यहाँ पर क्या है कि एन का रिज़ल्ट किस तरीके से आ गया आ गया, ये मामला आपका फंसेगा। यदि मान लीजिए एन को बाहर करके यदि सप्लीमेंट्री रिज़ल्ट प्राइमरी का जारी किया जाता है सिर्फ़ रेगुलर डीएलएड अभ्यर्थियों का, तो भी यहाँ पर दिक्कत होगा, क्योंकि ये जो आपकी वैकेंसी जो आपका रिज़ल्ट है टी फ़र्स्ट का प्राइमरी का, वो आपका अभी तक रिज़ल्ट इनकम्प्लीट है, पूरा कंप्लीट जो है वो आपका नहीं हुआ है। तो इनकम्प्लीट होने के कारण यदि मान लीजिए यहाँ पर बिना शामिल करते हुए एन आर को बिना शामिल करते हुए मतलब एन आर को शामिल नहीं किया जाता और रिज़ल्ट आपका जारी कर दिया जाता है तो एक तो आपका मतलब दिक्कत होगा क्योंकि समानता का अधिकार का उल्लंघन हो जाएगा कि एक जो आपका रिज़ल्ट है उसी रिज़ल्ट में उसी वैकेंसी में एक पार्ट में एन आर सी वालों को शामिल किया जाता है और दूसरे पार्ट में यहाँ पर एन आर सी वालों को यहाँ पर बाहर कर दिया जाता है। तो ये जो आपका थोड़ा सा मामला फंसा रहा है वो आपका सप्लीमेंट्री रिज़ल्ट को फंसा रहा है कि सप्लीमेंट्री रिज़ल्ट में यदि एन आर को शामिल किया जाता है तो भी दिक्कत और शामिल नहीं किया जाता है तो साफ़ तौर पर समानता का अधिकार का उल्लंघन है, तो और ज़्यादा जो है आपका दिक्कत होगा। और यदि कोर्ट में मामला जाता है तो नॉर्मल सी बात है ये आपका उस तरीके का फंसेगा ही। तो थोड़ा सा इसको लेकर जो है आपका ज़्यादा समस्या, बाकी कोई उस तरीके का और ज़्यादा जो है आपका समस्या नहीं है। और यहाँ पर पूरा उम्मीद है कि जो आपका शिक्षा विभाग हो या फिर बीपीएससी हो, उनके माध्यम से कोई उस तरीके का रास्ता जो है आपका निकाला जाएगा कि सप्लीमेंट्री रिज़ल्ट में किस तरीके से जो है आपका रिज़ल्ट जारी किया जाए। क्या उसमें सिर्फ़ रेगुलर डीएलएड अभ्यर्थियों का रिज़ल्ट जारी किया जाए प्राइमरी में, या फिर एन सी डीएलएड शिक्षक अभ्यर्थियों को शामिल करते हुए जिस तरीके से आपके फ़र्स्ट स्टेज में एन आर डी जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं उनका रिज़ल्ट जो है आपका जारी किया गया था। तो थोड़ा सा अभी आपको इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि सप्लीमेंट्री रिजल्ट आने में अभी थोड़ा सा समय जो है आपका लगेगा। हो सकता है कि बीपीएससी टीआरई सेकंड का रिजल्ट आने के बाद यहाँ पर जो आपका टीआरई BPSC TRE सेकंड का एग्जाम होने के बाद, रिजल्ट नहीं एग्जाम होने के बाद, और जो कि बीपीएससी टीआरई सेकंड का एग्जाम आपका पंद्रह दिसंबर को कंप्लीट हो जाएगा, तो उसके बाद यहाँ पर चांस है कि लास्ट दिसंबर तक हो सकता है कि यहाँ पर जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट है सेकेंड मेरिट लिस्ट वो आपको यहाँ पर देखने को जो है वो मिले। बाकी अब नॉर्मल सी बात है, आप लोग यदि टीआरई सेकंड के लिए एन आर सी डी जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं आप लोग फॉर्म सबमिट किए हैं तो पूरा फोकस अपनी तैयारी पे जो है वो किए रहेगा।
आप जो है एग्जाम देने बिल्कुल जो है वो जाइएगा। अब यहाँ पर नॉर्मल सी बात है, आगे भविष्य के लिए कोई यहाँ पर नहीं बोल सकता है कि आगे आपका क्या होगा। हो सकता है कि कोई इस तरीके का पटना हाई कोर्ट या फिर कोई कोर्ट की तरफ से उस तरीके का निर्णय ना आए और आप लोगों को यहाँ पर एग्जाम देने के बाद रिजल्ट जारी करने के बाद यदि आप लोगों को हो सकता है कि शामिल भी कर लिया जाए या फिर ये जो आपका NIOS DElEd मामला है ये आपका रिव्यू पिटीशन के लिए जो है रिव्यू के लिए रिव्यू के लिए आपका गया है, तो हो सकता है कि वहाँ से भी आपकी अनुमति जो है मिल जाए, क्योंकि NIOS DElEd वाला मामला बीएड की तरह जो है आपका मामला नहीं है। बीएड के लिए अभी और भी ऑप्शन थे, छठी से लेकर बारहवीं तक के लिए बीएड के लिए ऑप्शन है, जो कि NIOS DElEd के लिए कोई यहाँ पर ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पर चांस ये भी है कि NIOS जो DElEd शिक्षक अभ्यर्थी आप लोगों को यहाँ पर मौका जो है मिल सकता है। तो अभी थोड़ा सा आपको इंतजार करना पड़ेगा। बाकी अभी के लिए यही अपडेट है। बाकी जैसे भी जो कोई भी अपडेट होगा वो हम इस platform right to education Sonbhadra पर शेयर कर देंगे। बाकी मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.